जाप सुप्रीमो पप्पू यादव की मंगलवार सुबह गिरफ्तारी के बाद पटना के गांधी मैदान थाना के बाहर उनके कार्यकर्ताओं की भीड़ लग गई। डीएसपी, थाना प्रभारी और पप्पू यादव के समर्थकों के बीच जमकर बहस हुई। पार्टी से जुड़े लोगों के पूछे जाने पर कि गिरफ्तार क्यों किया गया है, इस पर पुलिस ने पल्ला झाड़ लिया और कहने लगे, नहीं बताएंगे, जहां जाना हो जाओ। इस दौरान पुलिस की ओर से मीडिया को और अन्य लोगों को दो गज की दूरी रखने के लिए कहा जाने लगा। इसके बाद जब खुद मीडिया बोली कि दो गज पुलिस की ओर से भी बनाया जाए, तब जाकर पुलिस शांत रही। इसके बाद पुलिस ने कुछ सवालों का जवाब दिया। पुलिस ने कहा कि पप्पू यादव की गिरफ्तारी लॉकडाउन उल्लंघन और प्रोटोकॉल तोड़ने को लेकर की गई है। इसकी जानकारी पप्पू यादव को दे दी गई है। जो भी विधि सम्मत कार्रवाई होगी वो की जाएगी। दरअसल मंगलवार की सुबह जाप सुप्रीमो और पूर्व सांसद पप्पू यादव के पटना के उत्तरी मंदिर स्थित उनके आवास पर बुद्धा कॉलोनी थाना क्षेत्र की पुलिस पहुंची। पुलिस का कहना है कि लगातार लॉकडाउन नियमों की अनदेखी कर पप्पू यादव को नियमों का पालन करने को लेकर चेतावनी दी गई थी। इस संबंध में पटना के डीआईजी ने कहा कि पप्पू यादव को पहले भी आग्रह और आगाह किया गया था, लेकिन वो हर बार नियमों को तोड़ने में ही भरोसा रखते हैं, फिर गाइडलाइन तोड़कर वो आगे निकल जाते हैं। हंगामा बढ़ता देख पुलिस ने पप्पू यादव के कुछ सहयोगियों को भी हिरासत में ले लिया है। पप्पू यादव ने खुद ट्वीट कर अपनी गिरफ्तारी और गांधी मैदान थाना ले जाने की जानकारी दी।